अगर दोस्तों आपके मोगरा प्लान्ट के उपर फुलावर नहीं आ रहे हैं तो आज का वीडियौ आपके देखना है अपके मोगरा प्लान्ट डेफिनिटली ब्लूम करेगा और एक दो फुलावर नही पूरा पौधा ही फुलावर से बढ़ जाएगा पॉइंट नमबर वन यहां पर दोस्तों आपको अपने प्लांट को अबसर्व करना है आपके प्लांट के उपर नजर डालनी है कि प्लांट में प्रॉब्लम क्या है क्या उसकी लीफ के उपर कोई इंसेक्ट अटेक हो रहा है प्लांट कमजोर है प्लांट की लीफ में कोई फ पैर करता है है अगaus के लिए सब्सक्रेंगे पॉइश्य को फर्टिलेजर यहां पर मौग्रा प्लाइब को फुर्टिलेशर देना बहुत ज़रूरी है और ईसे मौग्रा प्लाइब ज़्याधा से ज़्याधा बिलूम् 2 करेंगे उसके लिए हम टॉपब लियर की सोल हैं इस वाल खड़ा होता है कॉन सा फटीजर और वेठ बहुत इंपर्टेंट होता है इसलिए पर्म उस यहां पर चाउडंड कमपोज या फिर कोपर के खाट है प्लांट के ओवरॉल डवलप्मेंट के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है काउडंग कंपोस कैसे बनाया जाता है अगर वह आपको सीखना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा या फिर उपर आई बटन पर आजाएगा आप एजिली जाकर चेक कर सकते हैं पॉइंट नमबर फो ट्रिमिंग जहां दोस्तों मोगरा प्लांट को ट्रिम करते रहेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फ्लावर मिलने वाले हैं क्योंकि उस्तिकल बनाते में छटापेशन में देुन ट्रिमिंग ट्रिमिंग करने से होथा गया है हमें बहुत सारी छोड़ी शोड़ी न्यूड ब्रांचिस मिलती हैं उप्लावर बड़ मिलता है आप आगे जाकर अगे समझ जाएंगे कौन से फ्लावर बड़ है― यहाँ पर दोस्त अपने plant की trimming करें और overall plant की trimming करें इससे plant की health भी काफी अच्छी रहती है और इसके अंदर growth भी बहुत अच्छी होती है trimming करने के बाद आप अपने plant को अच्छे से water पीला दीजिए क्योंकि अभी हमने fertilizer दिया है तो plant उस fertilizer को absorb करने लग जाएगा पॉइंट नमबर फाइफ फ्लावर बूस्टर यहाँ दोस्तो मुगरा बलंट बहुत ज्यादा फ्लावर प्रेडूस करता है उसके लिए दोस्तों उसको काफी ज्यादा energy काफी ज्यादा nutrients ची होते हैं soil के अंदर से वह कहां से मिलेंगे उसके लिए भी दोस्तों हमें fertilizer prepare करना होगा और उस fertilizer का नाम है मस्टेट के एक fertilizer या फिर सरसोखली सरसोखली fertilizer देने का बहुत आसन तरीका है दोस्तों इसे चोईस गंटी के लिए water में dissolve करके रखें उसके बाद दोस्तों यह ready होता है plant में डालने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इतना घाड़ा हो पर यूज करा जाता है चलिए दुस्तों हमारा fertilizer ready है इसमें थोड़ा और हम water में लाएंगे फिर यह plant में डालने के लिए ready है चलिए इसे plant में डाल जाते है अब every 20 days के बाद mustard के एक fertilizer का use करें इससे आपके plant में काफी ज़्यदा growth आएगी और plant में flowering भी बहुत अच्छी होगी आफ्टर 15 days हमारे मोगरा प्लांट में new growth इस्टार्ट हो गई चलिए एक बड़ चेक करते हैं कौन कौन सी ब्रांच के उपर new growth इस्टार्ट हुई है मोगरा प्लांट गजब की रफतार के साथ दोस्तो बढ़ रहा है यहाँ पर new new shoots बहुत सारे इसने प्रेड्यूस कर दिये मतलब हमें काफी मात्रा में flowers मिलने वाले हैं अब ready रहना दोस्तो अब यहाँ पर point नमर 6 यह है दोस्तो की yellow leaf problem हो जाती है बहुत सारे मोगरा प्लांट के अंदर मेरे साथ भी होती है तो इसका simple सा solution है दोस्तो एpsum salt का spray करना पतियों पर भी और मिटी में भी अगर आपके plant में yellow leaf आ रही है और अगर आपको green leaf चीए उसके लिए epsum salt बहुत जरूरी है चलिए prepare कर लेते हैं और हमारे plant को और ज्यादा green मना देते हैं उसके लिए दोस्तों आपको आधा लीटर लेना होगा मतलब 500 ml वाटर लेना होगा और उसमें एक चमच एपसम साल्ट डालना है क्यों है ना दोस्तो मोगरव प्लांट की केर करना बहुत आसान और उसमें जादा से जादा फ्लावर कैसे लाए उस पर बहुत अच्छी से चीट टिप शेयर करिए दोस्त आफ्टर 22 डेस हमारा मोगरव प्लांट कलियों से भर चुका है दोस्तों यहाँ पर आफ खुद देख सकते हैं और एक ब्रांच पर एक फूल नहीं दोस्तो तीन तीन चार चार फूल आ रहे हैं काफी अच्छे तरीके से हमने हमारे प्लांट की केर करिए बहुत अच्छे तरीके से इसको फर्टिलेजर गिया है इसलिए दोस्तों यह पॉसिबल हुआ है और दोस्तों अगर आपको यह अच्छी लगिए तो अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर लें और प्लीज अगर आप शेयर कर सकते तो जरूर शेयर करिएगा थैंक्यू दोस्तों अब हमारी इंस्टेग्राम प्रोफाल जरूर चेक करना हमारा इंस्टेग्राम आइडी है दवन पेज अंडर स्कॉर दूसरे ही दिन हमारे फ्लावर खेलने लग गए दूस्तों यहां पर बहुत कुक्सरत सा एक्सपिडेंस था मेरे लिए और अगर आप चाहते हैं सेम एक्सपिडेंस आप लेना तो सेम टू सेम प्रासेस आप भी फॉलो करिए और आपका भी मोगरा प्लंट फ्लावर से